Hello dear students, कैसे हैं आप लोग? मैं विक्रम आपका accountancy teacher from VVN Sir Commerce class स्वागत करता हूं आज की क्लास में। और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं illustration 28 and practical question number 28। Hope so कि आपने अब तक जितने भी लेक्चर्स मैंने रिकॉर्ड किए हैं वो सारे देख लिए होंगे। अगर नहीं देखे हैं तो उन क्लासेस का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप पहले वो क्लासेस जरूर देख लें, तब आपको ये क्लासेस समझ में आएंगे। और साथ ही साथ यदि आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को पहले Subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि सभी लेट जो भी वीडियोस हम अपलोड कर रहे हैं उनकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। और ये लेक्चर नंबर 25 है हमारा। अब तक 24 लेक्चर्स हम लोग अपलोड कर चुके हैं। A make an issue of 10,000 equity shares. A Limited makes an issue of 10,000 equity share of rupees 1000 each, payable as follows: on application 50, on first call 25, on second call, second and final call 25. Members holding 400 shares did not pay the second call and the shares are duly forfeited. 300 of which are reissued as fully paid rupees 80 per share. Pass journal entries and prepare share capital forfeited share account in the books of a company. तो क्वेश्चन अगर देखें तो क्वेश्चन बड़ा इजी सा है। 10,000 शेयर इशू कर रखे हैं, 100 रुपये का एक है, 50 25 25 मांग रखे हैं, 400 शेयर पर सेकंड कॉल नहीं मिल रही है, तो इसका मतलब है सेकंड कॉल नहीं मिल रही है, तो सेकंड कॉल पर आकर हमारे पास कॉल सिनेरियो है, उससे पहले कोई कॉल सिनेरियो नहीं है। इनमें से इनको हमने क्या कर लिया है, फॉरफिट कर लिया है, और इनमें से 300 शेयर हमने रीइशू कर दिए हैं फुली पेड अप, 100 का मानते हुए 80 रुपये में, यानी कि 20 रुपये के लॉस पर हम इनको रीइशू कर रहे हैं। पांच जर्नल एंट्रीज, हमें जर्नल एंट्री करनी है, शेयर कैपिटल बनाना है और फॉरफिटेड शेयर अकाउंट बनाना है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि 10,000 शेयर पर आप लोगों को 50 25 इसकी दो एंट्री, इसकी दो एंट्री और 25 इसकी एक एंट्री करने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। क्या है ये एंट्रीज? एप्लीकेशन अलॉटमेंट पैसा रिसीविंग की एंट्री है, bank account debit to equity share application allotment 5 lakh 5 lakh, इसको हम डायरेक्टली क्या करेंगे, जो है ना ट्रांसफर कर देंगे equity share application allotment account debit to equity share capital 5 lakh 5 lakh. उसके बाद फर्स्ट कॉल की दो एंट्री करने में हमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। 5 कितने शेयर हैं हमारे पास, 10,000 शेयर हैं, 10,000 शेयर पर 25 के हिसाब से 2.5 लाख रुपए ड्यू और 2.5 लाख रुपए हमें रिसीविंग हो जाएंगे, क्योंकि हमें कॉल का पैसा जो नहीं मिल रहा वो कौन सी कॉल का पैसा नहीं मिल रहा, सेकंड एंड फाइनल कॉल का। तो सेकंड एंड फाइनल कॉल की ड्यू की एंट्री में भी आपको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। क्या एंट्री हो जाएगी आपके पास, equity share second and final call account debit to equity share capital account. जब हम इसको रिसीव कर रहे हैं तो हमें क्वेश्चन में स्पष्ट कहा गया है 400 शेयर पर, कितने शेयर पर, 400 शेयर पर हमें नहीं मिल रही है कौन सी call, second and final call. तो पच्चीस सौ के सौ, पच्चीस सौ के सौ यानी 10,000 रुपये आपको नहीं मिलेंगे। ड्यू कितने से हुई है हमारी फाइनल कॉल, 2.5 लाख रुपए से। अब जब इसको रिसीव करेंगे तो क्या एंट्री कर देंगे, bank account debit to share second and final call. तो 2,40,000 से हमें क्या हो जाएगी, ये रिसीव हो जाएगी। तो होप सो कि आपको ये छः एंट्री जो कॉल्स मांगी गई हैं वो छः एंट्री आपको क्लियर है। अब बात करते हैं इन शेयर्स को हमने क्या कर लिया है, फॉरफिट कर लिया है due to non payment of second and final call. तो हम कितने शेयर फॉरफिट कर रहे हैं टोटल 400, और जिस पर जो है एक शेयर कितने रुपए का है, 100 रुपये का। तो ये तो हुई हमारी कॉल्ड अप कैपिटल, क्योंकि सारा पैसा मांगा है तो इक्विटी शेयर कैपिटल डेबिट हो जाएगी 40,000 से, और जो नहीं मिला 400 शेयर पर कितने, 25 रुपये फाइनल कॉल के 10,000 रुपये में नहीं मिल रहे हैं। मिल कितने रहे हैं 400 शेयर पर, टोटल 100 में से 25 नहीं मिल रहे हैं तो 75 रुपीज़ मिल रहे हैं, तो 30,000 की रिसीविंग हो जाएगी। अब क्योंकि इन 400 शेयर में से 300 शेयर इशू हो रहे हैं, वो भी कितने रुपए के हिसाब से, 80 रुपये के हिसाब से, तो इसका मतलब आपके पास 20 रुपीज़ का क्या है, लॉस। और आपको पता है लॉस को हम किस अकाउंट से दिखाते हैं, फॉरफिटेड शेयर अकाउंट के नाम से दिखाते हैं। तो बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएंगे 24,000, फॉरफिटेड शेयर अकाउंट हो जाएगा 6,000 या शेयर फॉरफीचर अकाउंट हो जाएगा 6,000, और टू इक्विटी शेयर कैपिटल हमारा कितना आ जाएगा 30,000। अब बात आती है कितना पैसा आप ट्रांसफर करेंगे कैपिटल रिजर्व में। तो मैंने आपको इसको डायरेक्ट फॉर्मूला बताया है, number of share reissued into profit per share rupees seventy five minus loss per share twenty, तो हमारे पास 300 गुना 55, तो ये रुपीज़ कितने बन जाएंगे 16,500 रुपये। That will be transfer to capital reserve. और एंट्री क्या हो जाएगी, share forfeiture account debit to capital reserve account. अब अगर हम बात करें शेयर कैपिटल अकाउंट की, तो शेयर कैपिटल अकाउंट हमने प्लस वन में लेजर अकाउंट बनाने सीखे ही थे। तो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट हमारा किस तरीके से बनेगा, सबसे पहले जो हमने एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट की ट्रांसफर की एंट्री की थी वो हम यहाँ लिख देंगे to equity share second and final call, sorry क्योंकि कैपिटल अकाउंट का बैलेंस क्रेडिट होता है तो हम इधर लिख देंगे by equity share application and allotment 5 lakh, क्योंकि हमने एंट्री क्या की थी, equity share application and allotment account debit to share capital account, और शेयर कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हुआ है तो हम इसके क्रेडिट में लिखेंगे by equity share application and allotment. ऐसे ही फर्स्ट कॉल 2.5 लाख रुपए से, ऐसे ही सेकंड एंड फाइनल कॉल 2.5 लाख रुपए से। अब ये तो वो एंट्री हुई जो हमने स्टार्टिंग की 6 एंट्री की थी, उनमें से 3 एंट्री ट्रांसफर या ड्यू की। उसके बाद हमने शेयर्स को क्या कर लिया था, फॉरफिट कर लिया था, और फॉरफीचर में शेयर कैपिटल डेबिट हुई थी कितने से, 40,000 से। तो हमने लिखी थी एंट्री क्या, share capital account debit to share forfeiture account to equity share second and final call. तो उसके लिए हम क्या लिखा देंगे, तो equity share second and final call 10,000 से टू फॉरफीचर अकाउंट 30,000 से, ये एंट्री हम यहाँ ट्रांसफर कर देंगे। Then हमने दोबारा से इनको क्या किया है, रीइशू किया, और रीइशू में हमारे पास एंट्री क्या आई थी, बैंक अकाउंट डेबिट, देखिए bank account debit, forfeiture account debit, और टू इक्विटी शेयर कैपिटल। तो हम इसको क्या लिख देंगे यहाँ पर, बाय बैंक और बाय फॉरफिटेड शेयर अकाउंट। तो इनका टोटल करेंगे, जो बैलेंस बच जाएगा that will be called as balance of capital, nine lakh ninety thousand. Total हो गया दस तीस, दस तीस में से चालीस माइनस कर देंगे तो नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये का बैलेंस बच जाएगा। अगर हमें बनाना है शेयर फॉरफीचर अकाउंट, तो जहाँ जहाँ शेयर फॉरफीचर अकाउंट की एंट्री आई थी वो सारी एंट्रीज हम यहाँ क्या करने वाले हैं, ट्रांसफर करने वाले हैं। देखिए कैसे, सबसे पहली एंट्री आपने शेयर फॉरफीचर की क्या की थी, equity share capital account debit to equity share second and final call to forfeiture, to share forfeiture account. तो टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट हुआ तो हमने कर देंगे बाय इक्विटी शेयर कैपिटल कितने से, तीस हज़ार से, क्योंकि फॉरफीचर में तो तीस ही हज़ार आए थे हमारे पास। और इधर हमारे पास क्या आ जाएगा, इक्विटी शेयर कैपिटल जो रीइशू किया उसका पार्टिकुलरली लॉस। तो हमने जब रीइशू किए तो छः हज़ार रुपये के लॉस पे इशू किए थे, तीन सौ शेयर पर दो सौ रुपये का लॉस। और बाकी जो पैसा था शेयर फॉरफीचर का हमने ट्रांसफर कर दिया था कैपिटल रिजर्व में, एंट्री कर दी थी share forfeiture to capital reserve, तो शेयर फॉरफीचर हुआ डेबिट टू कैपिटल रिजर्व हमने लिख दिया। अब क्योंकि चार सौ में से तीन सौ ही तो शेयर इशू किए थे, तो इसका मतलब सौ शेयर आपके पास बचे हुए हैं और उनके ऊपर पर शेयर कितने रुपए मिले थे आपको, पचहत्तर, तो पचहत्तर सौ का बच जाएगा शेयर फॉरफीचर का बैलेंस, तो वो हम दिखा देंगे to forfeiture to balance carried down seven thousand five hundred rupees. Note करिएगा, only that amount of profit is to be transfer from forfeited share account to capital reserve account which belongs to reissued share. In this question only three hundred shares have been reissued, as such the profit only three hundred shares will be transferred to capital reserve account. और उसकी कैलकुलेशन मैंने आपको बताई थी, क्योंकि हमने फर्स्ट डायरेक्ट फॉर्मूला लगाया है, क्या तीन सौ शेयर रीइशूड हुए हैं, per share profit minus per share loss, जो बच गया that will be transfer to capital reserve. Is it okay? Hope so कि आपको ये इलिस्ट्रेशन 28 समझ में आया होगा। आइए इसका प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी साथ साथ डिस्कस कर लेते हैं। Question number 28, Fast Food Limited issued a prospectus offering 10,000 equity share of rupees 50 each at par payable as follows. On application 15, on allotment 10, first call 15, final call 10. पंद्रह पंद्रह तीस और दस चालीस और दस पचास रुपये का हमने शेयर कर दिया है issue. Ram the holder of 500 equity shares did not pay the amount due on both the calls. दोनों कॉल्स का पैसा वो नहीं दे रहा है। 500 shares were forfeited by the board of directors and 300 of these shares were subsequently reissued at rupees 55 per share. 50 का शेयर पचपन रुपये में रीइशू कर रहे हैं तो पाँच रुपये सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व ले रहे हैं, यानी कि लॉस तो हुआ नहीं है, यानी लॉस तो हुआ नहीं है। तो यहाँ पर ओवर सब्सक्रिप्शन भी नहीं है। तो अगर मैं आपको कहूँ कि कितने पैसे कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर किए जाएंगे ये आपसे पूछ ले तो सीधी सीधी सी बात है, 500 शेयर फॉरफिट किए लेकिन रीइशू कितने किए हैं, 300। तो 300 शेयर जो आपने रीइशू किए हैं उन पर पर शेयर प्रॉफिट कितना हुआ, दो कॉल्स नहीं मिली, 15 और 10 25 नहीं मिले, तो इसका मतलब 25 तो आपको मिले हैं।
और लॉस कुछ हुआ नहीं है, तो कितना रुपया पैसा आपका ट्रांसफर हो जाएगा कैपिटल रिजर्व में, सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़। ये डायरेक्ट जो है ना मेथड है कैपिटल रिजर्व की अमाउंट कैलकुलेट करने का, और एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन ऐसे हमारे आ सकते हैं, तो आप उसको इस तरीके से सोल्व करने की कोशिश करिए। अब यहाँ पर क्योंकि वो कॉल्स के पैसे नहीं दे रहे, तो दो एंट्री एप्लीकेशन की और दो एंट्री अलॉटमेंट की आप करने में कोई संकोच ना करें, दोनों एंट्री आप कर लेंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। रिसीविंग की एप्लीकेशन और एप्लीकेशन को ट्रांसफर करने की एंट्री, अलॉटमेंट रिसीविंग की, सॉरी अलॉटमेंट ड्यू की एंड अलॉटमेंट को रिसीव करने की एंट्री। अब जो थर्ड फिफ्थ एंट्री करेंगे फर्स्ट कॉल की ड्यू की, वो तो हो जाएगी हमारी एक लाख पचास हज़ार से ड्यू। ड्यू की एंट्री में कोई समस्या नहीं है, लेकिन रिसीव करते वक्त हम कितने, हमें कितने मिल जाएंगे, पाँच सौ शेयर पर पंद्रह, पिचहत्तर सौ हमें नहीं मिल रहे हैं, तो ये माइनस कर दीजिए, एक लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ की आपको हो जाएगी रिसीविंग। जिसके लिए आप अगर जनरल एंट्री करेंगे तो क्या करेंगे, bank account debit to share first call. लेकिन क्वेश्चन में क्योंकि हमें कहा गया है कैश बुक बनाइए, तो आपको cash related entries, bank related entries journal में करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली कहाँ कर देंगे, कैश बुक में, ठीक है। तो आप ये एंट्री वहां पर लिखने वाले हैं। दस रुपये से फाइनल कॉल ड्यू कर दीजिए, कितने की ड्यू हो जाएगी, एक लाख रुपए की, लेकिन मिलेंगे कितने, पाँच सौ शेयर पर फाइनल कॉल नहीं मिल रही है, पाँच हज़ार रुपये नहीं मिल रहे हैं, तो इसका मतलब नाइन्टी फाइव थाउजेंड की आपको हो जाएगी रिसीविंग। होप सो कि आपको application allotment first call final call की एंट्री समझ में आई होंगी। उसके बाद हमें करना क्या है, इन पाँच सौ शेयर को फॉरफिट। तो पाँच सौ शेयर को यदि आप फॉरफिट करेंगे तो पाँच सौ शेयर पर हमने कॉल्ड अप कितना कर लिया, पूरा पचास। पाँच सौ शेयर पर हमें मिल क्या नहीं रहा, पंद्रह रुपये फर्स्ट कॉल के, दस रुपये सेकंड कॉल के, और मिल क्या रहा है पच्चीस रुपये एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट के। तो पच्चीस रुपये के हिसाब से हमें पर शेयर प्रॉफिट हो रहा है पाँच सौ शेयर को फॉरफिट करने पर। रीइशूड कर रहे हैं, रीइशूड कर रहे हैं तीन सौ शेयर पचपन के हिसाब से, तो सीधी एंट्री हो जाएगी तीन सौ गुना पचपन, तीन सौ गुना पचास और तीन सौ गुना पाँच। क्या एंट्री कर देंगे बताइए, bank account debit to share capital to security premium. लेकिन क्योंकि बैंक की एंट्री हमें जनरल में नहीं करनी, तो इसका मतलब ये सीधी एंट्री कहाँ चली जाएगी, कैश बुक में। और कैश बुक में हमारे पास अमाउंट कितनी आ जाएगी टोटल मिलाकर सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये। Is it clear? अब क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया कैपिटल रिजर्व में कितना पैसा ट्रांसफर होगा, तो इसको आप ट्रांसफर करने की एक एंट्री कर देंगे share forfeiture to capital reserve. अगर हमें चेक करना है कैश का बैलेंस पाँच लाख चार हज़ार रुपये आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो सीधे सीधे क्वेश्चन है, हमारे पास दस हज़ार शेयर है टोटल, जिन पर पंद्रह और दस पच्चीस यानी ढाई लाख तो सीधे सीधे हमें एप्लीकेशन अलॉटमेंट के मिले ही थे। फर्स्ट कॉल में हमें मिले थे कितने, एक लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये, और फाइनल कॉल के मिले थे पचानवे हज़ार रुपये, और सोलह हज़ार पाँच सौ मिले हैं री इशू पर। इन सबको प्लस कर लीजिए, आपका टोटल आ जाएगा पाँच लाख चार हज़ार रुपये जो आपको रिसीव्ड हुआ है। तो ये हमारी कैश बुक की एंट्री भी हो जाएंगी, to share application, to share allotment, to share first call, to share final call, ठीक है। और साथ में हम क्या कर देंगे यहाँ पर, Balance by balance carried down. तो ये पाँच लाख चार हज़ार रुपये का मेरे पास क्या बच जाएगा, बैलेंस से बच जाएगा। होप सो कि आपको एक क्वेश्चन नंबर 28 समझ में आएगा। इसकी जनरल एंट्री, कैश बुक और, अ, ट्रांसफर टू कैपिटल रिजर्व की एंट्री आप अच्छे से कर लेंगे। तो आज के लिए केवल इतना ही रखते हैं। केवल हमने दो ही क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, तो इलस्ट्रेशन 28 और प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर 28। नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 29, इलस्ट्रेशन नंबर 29। तब तक के लिए thank you very much, bye bye. यदि आपने हमारी क्लास के लिंक को अब तक दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए, या हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप रेगुलरली हमारे साथ टच में रहिए ताकि हम आपको बेटर सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें।